ये आपको बताता है कि जब भी आपका प्रोडक्ट शॉपिंग एड में शो होता है तो उसके साथ अधिकतर कौन से और प्रोडक्ट्स या कॉम्पिटिटर्स हैं जिनके प्रोडक्ट्स आपके शॉपिंग एड के साथ शो होते हैं, यानी कि आपके नेक टू नेक कॉम्पिटिटर कौन है। ई कॉमर्स ओनर्स एंड मार्केटर्स, क्या आप जानना चाहते हैं कि आपका कौन सा कॉम्पिटिटर आपसे अच्छे एड्स चला रहा है? क्या आप जानना चाहते हैं कि कौन से कॉम्पिटिटर का एड आपके एड के साथ अधिकतर डिस्प्ले होता है? तो स्वागत है आपका e commerce competitor analysis using Google Merchant Centre, a free tool. दोस्तों इस वीडियो में मैं आपको बताऊंगा कि कैसे आप एक सिंपल google merchant center का यूज़ करके अपने नेक टू नेक कॉम्पिटिटर को पहचान सकते हैं, जान सकते हैं। और उसके अलावा बहुत सी ऐसी बातें आपको जानने को मिलेंगी, सीखने को मिलेंगी, जिनका यूज़ करके आप अपने बिजनेस और रेवेन्यू में बहुत बड़ा इंपैक्ट ला सकते हैं। तो चलिए सीधे हम google merchant center के डैशबोर्ड पे आ जाते हैं। दोस्तों डैशबोर्ड पे आने के बाद आप यहाँ परफॉर्मेंस की बटन दबाएंगे, इसके बाद आप यहाँ कॉम्पिटिटिव विजिबिलिटी की बटन दबाएंगे। इसमें दोस्तों आपको सिलेक्ट करना है योर कॉम्पिटिटर्स। इसके बाद आप देख सकते हैं कि यहाँ पे आपको कुछ ग्राफ नजर आ रहा है। ये ग्राफ में आपके कुछ कॉम्पिटिटर्स दिख रहे हैं। यहाँ पे अगर आप टैप करते जाएंगे तो आपके कॉम्पिटिटर्स जो हैं जितने भी विजिबल हो सकते हैं वो सारे इस ग्राफ में विजिबल होते जाएंगे। जैसे मैंने टैप करके सारे चालू कर दिया। अगर आप किसी पर्टिकुलर कॉम्पिटिटर से अपने आप को कंपेयर करना चाहते हैं तो बाकी कॉम्पिटिटर्स को आप ऐसे टैप करके बंद भी कर सकते हैं। दोस्तों यहाँ पे आपको एक बहुत ही इंपॉर्टेंट टेबल देखने को मिलती है। दोस्तों इस टेबल में सबसे पहला कॉलम है कॉम्पिटिटर्स, यानी कि ये जो नीचे दिख रहे हैं ये आपके वो कॉम्पिटिटर्स हैं जो आपके शॉपिंग एड में आपके साथ कॉम्पीट करते हैं। और दोस्तों इन कॉम्पिटिटर्स को देख के आपको ऐसा भी लग सकता है, इनकी वेबसाइट पे जाके आपको ऐसा भी लग सकता है कि यार इनके कुछ प्रोडक्ट्स तो मेरे प्रोडक्ट्स के साथ सेम नहीं है, लेकिन कुछ प्रोडक्ट्स इनके आपके कुछ प्रोडक्ट्स के साथ हंड्रेड परसेंट सेम है, इसलिए ये आपके साथ शॉपिंग एड में कॉम्पीट कर रहे हैं। दोस्तों मैं आपको बारी बारी समझाऊंगा कि बाकी कॉलम्स का मतलब क्या है और आप इनका कैसे यूज़ कर सकते हैं। दोस्तों सबसे पहले देखते हैं कि अलग अलग डेट रेंज में हमारे कौन कॉम्पिटिटर्स रहे हैं। तो दोस्तों आप जैसे कि यहाँ ऊपर देख सकते हैं, यहाँ टाइम रेंज लिखा है, इसमें लास्ट थर्टी डेज लिखा है। इसको आप लास्ट सेवन डेज करेंगे तो आपको कुछ अलग कॉम्पिटिटर्स नजर आएंगे और कुछ कॉमन नजर आएंगे। तो आप नोट कर सकते हैं कि रिसेंटली कौन आपके प्रोडक्ट के साथ शॉपिंग एड में कॉम्पीट कर रहा है या एड चला रहा है। फिर उसके बाद दोस्तों इसी डेट रेंज को चेंज करके आप बढ़ा सकते हैं, लास्ट नाइन्टी डेज कर सकते हैं। लास्ट नाइन्टी डेज वाले कॉम्पिटिटर्स अधिकतर दोस्तों वो होंगे जो कि मेजरली आपके कॉम्पिटिटर्स बने हुए हैं, जिनके बारे में आप शायद खुद भी जानते हो या शायद ना भी जानते हो। बाकी ये हमेशा लंबे समय से आपके साथ कॉम्पीट कर रहे हैं। अब दोस्तों मैं आपका ध्यान ले जाना चाहूँगा इस रिलेटिव विजिबिलिटी पे, और आप देख सकते हैं यहाँ सबसे पहले लिखा है plus ninety five percent photo land dot in, यानी कि आपका जो कॉम्पिटिटर है ये फोटोलैंड डॉट इन, इसके नाइन्टी फाइव परसेंट ज़्यादा इंप्रेशंस मिलते हैं इसको इसके प्रोडक्ट्स पे, जबकि सेम चीज़ सर्च की जा रही होती है। यानी कि आपका प्रोडक्ट भी यहाँ आ सकता था, लेकिन 95 टाइम्स इसका प्रोडक्ट शॉपिंग एड में डिस्प्ले हुआ है। ऐसे ही दोस्तों आप नीचे जाके देख सकते हैं कि किसका प्रोडक्ट जो है आपसे 25%, 20%, 50% पीछे चल रहा है। खैर जो हमसे ऑलरेडी पीछे हैं उनको ज़्यादा देखने की ज़रूरत नहीं है, लेकिन जो हमसे आगे चल रहे हैं उनके एड्स को आपको देखना पड़ेगा, उनके शॉपिंग एड्स को आपको देखना पड़ेगा, उनके प्रोडक्ट पेज के लैंडिंग पेज को आपको देखना पड़ेगा कि क्यों उसको इम्प्रेशन आपके कंपैरिजन में इतना ज़्यादा मिल रहा है। अब देखो शॉपिंग ऐड की बात हो रही है तो हो सकता है कि उसका प्रोडक्ट टाइटल कुछ इस तरीके से हो जो आपके प्रोडक्ट टाइटल से बेहतर हो, या उसकी कोई प्रोडक्ट इमेज जो वहाँ पे डिस्प्ले हो रही है वो उसमें कुछ फ़र्क हो। कुछ ना कुछ तो फ़र्क आपको पहचानना पड़ेगा जिस कारण से वो आपसे इतना ज़्यादा इंप्रेशन पा रहा है। शॉपिंग ऐड वो भी चला रहा है, शॉपिंग ऐड आप भी चला रहे हैं, फिर भी सेम प्रोडक्ट पे उसको ज़्यादा इंप्रेशन मिल रहा है और आपको थोड़े कम मिल रहे हैं। अब दोस्तों हम आ जाते हैं दूसरे कॉलम पे जो कि है पेज ओवरलैप रेट। दोस्तों बहुत ही इंटरेस्टिंग कॉलम है। ये आपको बताता है कि जब भी आपका प्रोडक्ट शॉपिंग ऐड में शो होता है तो उसके साथ अधिकतर कौन से और प्रोडक्ट्स या कॉम्पिटिटर्स हैं जिनके प्रोडक्ट्स आपके शॉपिंग ऐड के साथ शो होते हैं, यानी कि आपके नेक टू नेक कॉम्पिटिटर कौन है। जो आपके नेक टू नेक कॉम्पिटिटर है उनकी कौन सी चीज़ अच्छी है या कौन सी चीज़ बुरी है, ये आप ज़्यादा अच्छे से जान सकते हैं अपने नेक टू नेक कॉम्पिटिटर की वेबसाइट या प्रोडक्ट पेज पे विजिट करके। और दोस्तों इस परसेंटेज का आप यूज़ कर सकते हैं अपने नेक टू नेक कॉम्पिटिटर के ऐड को देख के और उससे अपने ऐड को थोड़ा बेहतर बना के, क्योंकि वो अधिकतर आपके साथ इंप्रेशन पा। तो अब बात आती है दोस्तों कि आपके ऐड पे ज़्यादा क्लिक कैसे हो जब इंप्रेशन दोनों को एक साथ कई बार मिल रहे हैं। अब दोस्तों हम तीसरा कॉलम समझ लेते हैं जो कि ये हायर पोजीशन। दोस्तों हायर पोजीशन बताता है कि कितनी बार ऐसा हुआ कि आपके कॉम्पिटिटर का ऐड जो है आपके ऐड के ऊपर दिखाया गया। इससे भी आपको दोस्तों ये पता चल सकता है कि उसके ऐड में कुछ तो विशेषताएं ऐसी हैं जो कि उसका ऐड ऊपर दिखाया जा रहा है और आपके एक्सपीरियंस या आपके ऐड में कुछ तो कमी है जो कि आपका ऐड जो है कई बार नीचे छूट जा रहा है। अब दोस्तों आते हैं हम लास्ट वाले कॉलम पे, एड्स स्लैश फ्री रेशियो। ये दोस्तों बहुत ही इंटरेस्टिंग कॉलम है। दोस्तों इसका मतलब ये होता है कि किसके एड्स के इंप्रेशन फ्री इंप्रेशन से ज़्यादा हैं, यानी कि इसको हम दूसरे शब्दों में भी कह सकते हैं कि किसके एड्स ज़्यादा चल रहे हैं, ज़्यादा पुश हो रहे हैं। तो दोस्तों इस कॉलम को देख के आप पता लगा सकते हैं कि कौन सा आपका कॉम्पिटिटर जो है एड्स पे ज़्यादा खर्चा कर रहा है। और दूसरी चीज़ ये पता लगा सकते हैं कि अगर उसका रेशियो कम दिख रहा है फिर भी वो अगर आपसे ऊपर है, इसका मतलब ये है कि उसका फ्री इंप्रेशन बहुत ज़्यादा है। तो ऐसा उसने क्या कर रखा है कि उसको फ्री में इतने ज़्यादा इंप्रेशन मिल रहे हैं और आपको एड्स चला के भी उतने इंप्रेशन नहीं मिल रहे हैं। दोस्तों इस एनालिसिस को और डीप डाउन करने के लिए आप अगर एक एक कॉम्पिटिटर के प्रोडक्ट पेज पे जाएं, उनके प्रोडक्ट्स को देखें और उनके प्रोडक्ट और आपके प्रोडक्ट में क्या कॉमन है, कौन से प्रोडक्ट्स कॉमन है और जो कॉमन प्रोडक्ट्स हैं उनके लैंडिंग पेज पे क्या चीज़ें सेम है, क्या चीज़ें उनके में खास है, ये अगर आप देखेंगे तो आपको इससे बहुत ज़्यादा इंसाइट मिलेगा और आपके रेवेन्यू पे बहुत ज़्यादा इम्पैक्ट पड़ेगा और आपके एड्स की परफॉर्मेंस भी बहुत ज़्यादा इंप्रूव हो सकती है। इसी के साथ दोस्तों अगर आप ई कॉमर्स एडवर्टाइजिंग में मेरी हेल्प चाहते हैं तो आप मुझे स्क्रीन पे दिए गए नंबर पे व्हाट्सएप करके कांटेक्ट कर सकते हैं।